शनी जियनती पर बगवान शनी के 15 अभिशेक दिखाऊंगा बगवान शनी की अंसुनी कथाये सुनाऊंगा जो आपको 50 एपिसोड देखने के बाद यहाँ पूरी शनी कथा सुनने के बाद में जो ग्यान मिलेगा ऐसे ऐसी चीज़े बताऊंगा तो बीच में से skip मत करेगा एक ही वीडियो में आपको बताऊंगा शनी देव के सामने खड़े होकर दर्शन क्यूं नहीं करना चाहिए शनी देव की आखों में और मुख की तरफ क्यूं नहीं देखना चाहिए लोग शनी वार को पीपल के शनी देव मंदियों की कथा सुनाऊंगा क्या हल हुआ जब साड़े सती आई मा देपर गणेश पर भगवान नाम पर उज्जन के राजा विक्रम दित्य पर रावन पर सत्यवाद यादिस चंद्र पर बताऊंगा शनी कौन से वाहन पर शुब हैं और कौन से वाहन पर अश चड़ता है काला कपड़ा क्यों चड़ता है लोहा वगेरा क्यों चड़ाया जाता है हनवान जी का नाम लेने से क्यों शनी देव खुश होते हैं कथा मंदिव विंदावन के कोकिला वन की शनी देव की हिमाचल के शनी देव बंदिर की कथा सुनाऊंगा मास्टर सिंग्ना लेकिन मद्यम फल देने वाले हैं बैंसा और अधिकतर घुमूरतियों में आपको भैंस की सवारी पर ही लिखेंगे बगवान शनी देव का क्रोज शांत करना चाते हैं तो इन मंदिरों में जरूर जाएं काशिश दिके शनी देव की मंदिर की कथा आगे सुनाओंगा शनी श चुजरात में हैं बगवान शनी देव हनुमान जी के पाउं के निचे इस्तरी रूप में हिमाचल परदेश के महाकाल मंदिर के दर्शन करने ज़रूर देएगा खुद महादेव ने शनी डेव को न्याय का देशता बनाया लोग शनी डेव को कोधित देव कहते हैं और कुल गयर मानते हैं अगर कोई रेफिस्ट या मडरिस्ट को मोत की सजा सुनाए तो क्या वो क्रूर है और जो उन्हें छोड़े तो क्या वो अच्छा है हमारे चोटे से चोटे पाप का दंड और चोटे से चोटे अच्छे कर्मों का फॉल देने का काम महादेव ने शनी डेव के हाथ में दिया है तो वो क्रूर कैसे हो गए जीवन ने बस एक चीज रियाद रखना के कोड़ी भी छोटा सा पाप किया तो उसका फल 33 करोड जन्मों तक भुगतना पड़ेगा क्योंकि कुछ गिरे राशी में एक महीना रहते हैं छे महीना रहते हैं एक साल रहते हैं पर शनी डाया यानि डायland ओर दिसे सारे साथि हाल तखुड ।क दरें तो बुरे और अच्छे कर्मों का फोल साड़े साथ साल तक भुगदने पड़ेंगे उन्होंने मादेव राम रावान शीवबक्त पांडव गणे शत्यवदी अरिस्चंद उज्जेंग के राजा को नहीं छोड़ा तो हम लोगों क्यों छोड़ेंगे शनी देव की क्रू दूस्टी का समय जब आया और जब साड़े साथी लगी तो भगवान रनेश जी का सर कड़ गया मादेव को गुफा में छोपकर बैठना पड़ा भगवान राम की पत्नी का हरन हुआ और उन्हें बनवास हुआ शीवबक्त पांडव की पत्नी का चीर हरन हुआ और उन्हें भी बनवास हुआ मादेव भक्त सत्यवादी हजिस चंदर को अपनी पत्नी को बेचना पड़ा और बच्चे को भी बेचना पड़ा उज्जेन के राजा विक्रम दित्य पे चोरी का आरोब लगा और उनके हाथ पैट कटवा दिये राजा नल का बुरा समय आया तो खाने के लिए उन्होंने एक मचली पकड़ जो मट चुकी दियू से भुना और फिर भी वो पानी में कूद गई कहने का वताब के अगर श्चन देव प्रोधित हुए तो बना बनाया काम भी बिगर दाएगा यह सारी कथाएं में आपको पूर्ण रूप से सुना रहा लेकिन सबसे पहले आप ही यह वीडियो छोड़ जुकि दो बाइए जो दो गोड़े के रूप में महभारत का कन युँगा बाई है और उनकी ना का नामें चया अंगी बढ़ी मां जुने श्चहण चराई नमा दूसरा मन्था से आत्या मन्था आए annéeब प्राव्म स्वह शनेश्टर आई नमा और सबसे में मुंतर है ओम निलाजन्द सवावासम रवी पूत्रम जवांगरजम छाया मार्टन सम्मूतम तम नमामी शनेश्टरम तो चलिए इसका मतलब समझाता हूं आपको शनी जो निले परवत के रूम में चमक रहें और काले कुणदली में भी इसका प्रभाव दिखता है सूर्य देव की पहली पत्नी संध्या जो विश्वा मित्रजी बेटी थी कि दो पूत्र यम्ना और यम्व हैं सूर्य देव का ताप संध्या जी से सहनी नहीं हुआ तो उन्होंने अपने एक छाया बनाई और उन्हें सूर्य बात ridge और शनी काले कीुँएं तो शक हुआ तो उन्हों में च्छाया। इसलिए शनी की नहीं बनती। एक बार सूर्य और शनी जी को चला लेते। लेकिन शनी जी नहीं चला थे। दूसरी कथा एक बार हनवान जी से यूद हुआ तो शनी देव हार गए लात में दर्ध हुई हनवान जी से माफी मांगी तो हनवान जी ने तेल लगाया तो आराम मिला शनी देव को तो जो हनवान जी की पूजा करेगा और शनी देव को तेल चाड़ाएगा काला कपड़ा च झाया नहीं लेकिंजोग। दूसरी माा से खाना मांगा। मां खाना लाने में लेट हो गए उन्हों ने आपने बच्चे यम और वक्राणा खेला रही ट्वुस्ते में आकर शनी देवोंने संधिया को लात मार दी को मां चाप दिया कूंकि टांग तूत जाये Celit तब शनी देव काशी में आकर तपस्या की तो उन्होंने कहा के टांग टूटेगी तो नहीं लेकिन तांग में दर दर एक टांग टेड़ी हो जाएगी तो शनी सबसे दीरे चलने वाले ग्रेह हैं धाया और साड़े साथ साल तक आके बता चुका हों लंबर समय तक दंड और अच्छा फल देते हैं कुंडली में तो इसलिए काशी के भी शनी देव मंद्र में जाएए उन्हें वहां शांती मिली थी तो आपको भी शनी के प्रकप से शांती मिलेगी अगली कथा शनी देव की शादी नहीं करना चाते थे पर पिता सूरे किछा पूरी करने के लिए उ उनको शाब दे दिया क्योंकि शानी देन उनकी तरह देखा तक नहीं था तो पत्नी ने शाब दिया कि उनकी सीदी नजर आज के बाद किसी कि पड़े भी नहीं पड़ेगी अगर पड़ेगी तो वह बर्बाद हो जाएगा इसलिए ज्यादा करके शनी देव की मूटी है कि आखे यहां तो ऊपर देख नियूंदीत नीचे की तरफ शनी देव के जब धी दूशन करें तो हाथ पैजी की तरह पीछे रखका दर्शंद करें इसलिए कभी भी शनी देव की आखें और मुख देखते हुए पाओं की तरफ देखकर दर्शन करना चाहिए जो ज़ीदा क कंकाली, कलही, तरंगी, कंटकी, कलहप्रिया, तरंगी, मनिशी और अंजा, एक कथा जो बहुत कम लोग जानते हैं, एक बार शनीदेव की वज़ा से एक गाउं में सुखा पड़ा, तो होशिक मुनी गाउं छोड़कर चले कर और मजबूदी में अपने बेटे को पीपल के प पूछा मेरे माता पीदा मुझे क्यों छोड़कर चले तब मानुपड़ा था कि शनीदेव की वज़ा से ऐसा हुआ, तो तब बल से उन्होंने शनीदेव की टांग पर हमला कर दिया, जिनसे शनीदेव की टांग में काफी दर्ध हुआ, बात में जब उन्हें समझाया गया कि शनीदेव तो अपना कर्म कर दे है, वो तो न्याई के देवता है, तब उन्होंने शनीदेव से मांगे भांगी, तो पिपला जिशी ने शनीदेव से माफी मांगते हुए कहा, कि मैं वर्धान देता हूँ कि जो भी पीपल के पेड़ के नीचे दिया जलाएगा, दिया स को याद करेगा, तो शनीदेव का प्रकोप उनके ओपर कम होगा, और मन से अशीर वाद मांगे शनीदेव का, अगली कथा, सभी देवता बाल कृष्ण के दर्शन करने के लिए व्रिंदावन पहुँचे थे, तो शनीदेव को भी हुआ कि वो भी बगवान कृष्ण के दर लेकिन शनीदेव नहीं माने तो हनवान जी और शनीदेव में एक बार फिर से युदवा, तब शनीदेव ने हार मानी और हनवान जी से माफी मांगी, तब शनीदेव ने कहा कि जो भी हनवान जी की पुजा करेगा और उनके ओपर तेल चाड़ाएगा, और यहाँ पर कोकि से बड़ा मंदिर शिंग्ना पुन महार अस्ट्र एक मूर्ति बैहकर पानी में आई इस पड़ि चलवा होने देखी मूर्ती तो एक रोट से मूर्ति को हटाने की कोशिश चीच वह जिला थी तब एक लेको मूर्ति तस्की मस्त नहीं हुई तब एक चलवाय को रात को सपने में द्रशन दिये शनी देव ने तो उस बक्त ने पूछा कि मैं आपका मंदिर बनाऊ चाहता हूं तो शनी देव कहा कि बनाओ लेकिन मंदिर के ओगर छत नहीं होनी जाए क्योंकि बगवान सुरे उनके पिता हैं तो वो खुले में ही देना पसंद करेंगे और शिंग्णापुर के इस मंदिर में ऐसा चबंतकार है कि कि एक किलोमेटर के एरिये में किसी भी घर में तब से लेकर सत्युक से लेकर आज तक कोई भी चोड़ी नहीं होई कोई अपने घर पे ताला भी नहीं लगाता है यूवान के गौवर्मेंट के पॉस्ट आफिस में भी महंगी चीज़े पढ़ी होती हैं लेकिन वहां पर भी कि ताला नहीं लगता और आज तक कोई चोड़ी नहीं हूंआ है nice and कि लोग शनी दूऊ के प्रकौफ से डढ़ते हैं शनी को शांत करने के उपाइकि बाद करते हैक तो शनी कथा जो अभी मैंने आपको सुनाए शनी कथा सुने हो सक самое हर शनिवार कर नई तो शनिवार की अपाथिक दीन या शनी 1-10 शनि चारीश हा पढ़े शनी जी की पूजा से शनीदे प्रसन होते हैं, दान में जूते दे, छाता दे, गोडे की नाल का लोहे का छल्ला पेने, जूट बोलने वालो से, शनीदे नाराज होते हैं, इनसे नाराज देते हैं, जूट बोलने वालो से, कपट करने वालो से, गरीबों का अपमान करने वालो से, माता ढखाने वालों से और शदाप पीने वालों से अगर शनी देल नाराज हो तो काम काज में रुकावट आती है शादी में तक्रीफ होती है लंबी बीमारियां होती है एक्सिडेंट भौने का ड़र लगा देता है अकेड़ेपन का सामना करना पता है अगर आप शनी मंदिर में जाएं तो वहां पे चमणे का बेल्ट पहें कर अंदर जाने नहीं देते तो बेल्ट तो आप निकाल के जाएंगे लेकिन जो लोग नौनेज खाते हैं तो चमणा आपके पेट में छला गया और खून बन गया है तो उसे कैसे निकालेंगे तो औरों को बेगा कूँ और जैशनी देव